नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। आज की वीडियो से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक बेहद ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट को, जिसका नाम है surveying फर्स्ट। ओके, इसमें हम देखेंगे कि सर्वे क्या होता है, levelling क्या होता है, object of surveying and classifications of surveying. इन सभी टॉपिक्स को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल civil engineering chapterwise को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप इन सबको देखें और इसका बेनिफिट उठा सकें। Surveying आखिर होता क्या है? ये एक तरीके की आर्ट है, एक कला है जिसमें हम किसी भी ज़मीन पे क्या-क्या Object हैं, क्या-क्या वहाँ पे पहाड़ है, जंगल है, नदियाँ हैं, कोई खाई है या कोई भी रेजिडेंशियल एरिया है, कोई गांव है, कोई शहर है, उस सबको एक मैप पे ड्रॉ करते हैं। उसी surveying आर्ट से हम इस सब को पता करते हैं कि कितनी जनसंख्या है वहाँ पे, उसको भी सर्वे में ही हम इंक्लूड करते हैं। वहाँ पे रोड हम जब बनाते हैं तो उससे पहले भी वहाँ पे हम सर्वे करते हैं कि कितनी वहाँ पे पॉपुलेशन है और उस रोड पे कितनी पॉपुलेशन आ सकती है, वहाँ पे कितनी बारिश होती है, वहाँ पे मैक्सिमम पानी कितना अपने हाइट में इकट्ठा हो सकता है, मैक्सिमम फ्लड लेवल बोलते हैं। तो इस सब को हम पहले ही निरीक्षण करते हैं, उसका डाटा इकट्ठा करते हैं और उसी को हम surveying बोलते हैं। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है ये हमारा। Surveying में हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस भी हम मेजर करते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह के बीच में कितनी डिस्टेंस है। जैसे एक गांव है और गांव से नदी का डिस्टेंस कितनी है, या फिर उस गांव से एक शहर की डिस्टेंस कितनी है, बीच में कितने नदी नाले तालाब ये आते हैं बीच में, उनका एरिया कितना है, तो उस सबको हम इसमें मेज़र करके रखते हैं। ओके, तो ये होता है हमारा surveying. नेक्स्ट हमारा आता है levelling. Levelling क्या होता है? इसमें हम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होती है वो हम सर्वे में पता करते हैं, इसमें हम वर्टिकल डिस्टेंस को मेजर करते हैं, यानी कि कोई पहाड़ है उसकी ऊंचाई कितनी है। ओके, हम अगर बीच में कोई नदी है तो नदी की गहराई कितनी है, उस सबको हम मैप में मेजर करते हैं और लेवल के थ्रू उसको हम बताते हैं। जैसे आप कभी रेलवे स्टेशन के आसपास आपने नोटिस किया हो कि वहाँ पे एक येलो कलर का बोर्ड लगा होता है, दोनों एजिस पे, दोनों प्लेटफॉर्म के एज पे लिखा होता है और उस पे लिखा होता है mean sea level. Mean sea level यानी कि समुंदर तल से इसकी ऊंचाई, तो वो लेवल होता है समुंदर तल से उस प्लेटफॉर्म का। तो ऐसे ही लेवल हम मेजर करते और उसको अपने जो ड्राइंग होती है हमारी, जो मैप होता है हम तैयार करते हैं, तो उसमें हम इसको लिखते हैं और हमें पता लगता है कि इसका लेवल कितना है। ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसको हम पता करते हैं और हमारे जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। ओके, जैसे हमें एक एग्जांपल के तौर पे मैं बताऊं, रेलवे स्टेशन होते हैं तो उसको बनाने से पहले या रेलवे लाइन को लगाने से पहले उसका पानी का लेवल चेक किया जाता है कि वहाँ पे कितनी बारिश हो सकती है और उस बारिश का लेवल मैक्सिमम कितना हो सकता है पानी का। तो उस पानी से हमारा जो रेलवे लाइन का लेवल होता है वो हमेशा हम ऊपर रखते हैं, ठीक है, ताकि पानी उसमें ना डूबे, पानी में हमारी लाइनें ना डूबे। तो ऐसे ही हम अपने कंस्ट्रक्शन जो होती है, हमारा घर होते हैं या कोई बिल्डिंग होती है, तो उसमें भी हम लेवल को चेक करते हैं कि वहाँ पे मैक्सिमम पानी कितना आ सकता है और उससे कुछ लेवल ज़्यादा ही हम उसका कंस्ट्रक्शन का रखते हैं, उसका फ्लोर लेवल रखते हैं, ठीक है। तो ये होता है Levelling. इसको हम डिटेल में अच्छे आगे जो चैप्टर्स आएंगे उसमें डिस्कस करेंगे। अभी तक इतना ही आप याद रखिए कि Levelling क्या होता है। ये वर्टिकल डिस्टेंस को मेजर करना होता है। Object of surveying, अब surveying आखिर हम करते क्यों हैं? ये देखिए, जैसे एक मैप है, इस मैप में आप देख सकते हैं बीच में एक नदी है, ओके, नदी के ऊपर ये एक फ्लाईओवर भी है, रोड है, और यहाँ पे जो रेजिडेंशियल एरिया है ये यहाँ पे लाई करता है, ओके। तो ये सारी चीज़ें इसमें कहाँ कहाँ पे हैं, कितने कितने एरिया पे है, कितने कितने डिस्टेंस पे है, तो ये सारी चीज़ हम मेजर करते हैं, ठीक है। The main aim of surveying is to prepare a map to show the relative positions of the object on the surface of earth, ठीक है। ज़मीन पे कहाँ पे किस Object की क्या पोजीशन है, कितनी डिस्टेंस है, कितने वहाँ पे टाउन है, विलेजेस हैं, रोड हैं, रेलवे हैं, इन सभी को हम अपने मैप पे तैयार करके रखते हैं, ठीक है। Map may also include different engineering works such as roads, railways, irrigation canals etcetera, okay. तो रेलवे कहाँ पे हम लाइन लगा सकते हैं उसकी, कैनाल कहाँ पे हम बना सकते हैं और रोड हम कहाँ पे बना सकते हैं। तो ऐसे जब कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ होती हैं तो उसके लिए हमें पहले मैप को देखना होता है और मैप को हम स्टडी करते हैं और मैप हम बनाते कैसे हैं, ऐसे ही सर्वे करके, ठीक है। तो ये इसमें बताया गया है, सर्वे का मेन Object हमारा ये होता है।
अब है यूजेस ऑफ सर्वे। अब सर्वे का यूज हम कहाँ कहाँ पे करते हैं। सर्वे का यूज हम टोपोग्राफिकल मैप्स, टोपोग्राफिकल जो हमारे मैप्स होते हैं जिसमें हम पता करते हैं कि हिल्स कहाँ पे हैं, वैलीज कहाँ पे हैं, नदियाँ, गांव, हमारे शहर, जंगल कहाँ पे हैं, तो उस पूरे जो डाटा है वो हम इकट्ठा करके एक टोपोग्राफिकल मैप तैयार करते हैं। उसमें भी हम सर्वे का ही यूज़ करते हैं। Okay, to prepare a cadastral maps. Cadastral maps क्या होते हैं, जिसमें हम किसी भी पर्टिकुलर बिल्डिंग या किसी भी प्रोजेक्ट के लिए सर्वे करते हैं, ठीक है, जिसमें बाउंड्री ऑफ द फील्ड, उस फील्ड की बाउंड्रीज होती हैं, घर होते हैं, ठीक है, अदर कोई भी प्रॉपर्टी होती है तो वो भी इसमें हम इंक्लूड करते हैं। टू प्रिपेयर इंजीनियरिंग मैप्स, जिसमें रेलवे होते हैं, रोड होते हैं, रिजर्वायर्स होते हैं, इरिगेशन कैनाल्स होते हैं, तो जो भी इंजीनियरिंग वर्क्स होते हैं उसके लिए भी हम सर्वे का ही काम पहले करते हैं, कंस्ट्रक्शन करने से पहले, ठीक है। To prepare a military map, military map भी बनाते वक्त हम सर्वे का ही यूज करते हैं। ओके, जैसे showing the roads and railway communication, कहाँ कहाँ पे रोड है, कहाँ पे हमें नया कंस्ट्रक्शन करना होता है मिलिट्री के लिए, तो जिससे मिलिट्री इजीली एक जगह से दूसरी जगह पे जा सके, तो ये सारी चीज़ें हम कंसिडर करते हैं और सर्वे का काम करते हैं। To prepare a geological map showing area including underground resources. Okay, ज़मीन के अंदर पानी कितना है, वहाँ पे खनिज कितने हैं, कितने वहाँ पे मिनरल्स हैं, तो उसके लिए भी हम सर्वे करते हैं, ठीक है, मिट्टी का सर्वे किया जाता है। To prepare an archaeological maps including places where ancient relief exists. Okay, पौराणिक जो मॉन्यूमेंट्स होते हैं तो वो कहाँ कहाँ पे होते हैं, तो उसके लिए भी हम आर्कियोलॉजिकल एक मैप तैयार करते हैं जो सर्वे की मदद से ही तैयार किया जाता है। तो ये था हमारे यूजेस ऑफ सर्वे। सर्वे हम काफ़ी जगह पे इसको यूज़ करते हैं। Classification of survey, next है हमारा Classification. ये दो टाइप से क्लासीफाई किया। Classification दो टाइप के होते हैं। फर्स्ट हमारा प्राइमरी और एक है सेकेंडरी, ठीक है। प्राइमरी Classification क्या होते हैं, इसमें दो टाइप के हम सर्वे करते हैं, प्लेन सर्वे और जियोडेटिक सर्वे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है उसमें पूछा जाता है कि जियोडेटिक सर्वे आखिर होता क्या है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, देखिए प्लेन सर्वे, एक होता है प्लेन सर्वे और एक होता है जियोडेटिक सर्वे। प्लेन सर्वे क्या होता है, जिसमें हम अर्थ सरफेस को सर्कुलर कंसिडर नहीं करते, जो कि एक्चुअल नहीं होता। जब हमारा सर्वे का एरिया 250 किलोमीटर स्क्वायर से ज़्यादा हो, ठीक है, तो हम अर्थ का कर्वेचर कंसिडर करते हैं। अगर 250 से हमारा एरिया कम हो तो हम उसका कर्वेचर को कंसिडर नहीं करते। ओके, तो उसको बोलते हैं प्लेन सर्वे। ठीक है, जब हम अर्थ का कर्वेचर कंसिडर नहीं करते हैं तो हमारा ये प्लेन सर्वे, और जिसमें हम अर्थ का कर्वेचर कंसिडर करते हैं और हमारा जो एरिया है वो 250 से ज़्यादा हो, 250 किलोमीटर स्क्वायर से ज़्यादा हमारा एरिया हो सर्वे का, तो वो हमारा होता है जियोडेटिक सर्वे। आप इस फिगर से देखिए, यहाँ से आपको और अच्छा क्लियर हो जाएगा। प्लेन सर्वे, ये देखिए ज़मीन हमारी होती है स्पेरोइडल शेप की, जो कि सर्कुलर शेप की होती है, आप अप्रोक्सीमेट मान सकते हैं। और जब हम सर्वे करते हैं तो इसमें जो लैंड होता है, जो ज़मीन होती है, उसको सर्कुलर कंसिडर नहीं करते। ठीक है, वो होता है हमारा प्लेन सर्वे। अगर हम इसको बिल्कुल प्लेन मान के चलेंगे तो हमारा प्लेन सर्वे ये हम कंसिडर करते हैं जब हमारा 250 से कम हमारा एरिया हो surveying का। ठीक है, अगर हमारा एरिया हो 250 स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा तो हम उसको जियोडेटिक सर्वे में कंसिडर करते हैं और उसमें हम अर्थ का कर्वेचर भी इंक्लूड करते हैं। ठीक है, तो ये होता है जियोडेटिक और प्लेन सर्वे का Classification. नेक्स्ट आता है हमारा सेकेंडरी Classification. सेकेंडरी Classification क्या होता है? ये होता है बेस्ड ऑन इंस्ट्रूमेंट्स। जैसे बेस्ड ऑन इंस्ट्रूमेंट्स, जैसे चेन surveying, चेन से जब हम सर्वे करते हैं, कंपास से करते हैं, प्लेन टेबल, थियोडोलाइट, टेकोमेट्री और फोटोमेट्रिक surveying, ये सारे जो इंस्ट्रूमेंट से हम सर्वे करते हैं तो ये इंस्ट्रूमेंट बेस्ड सर्वे होता है। सेकंड है हमारा based on methods, triangulation and traversing survey. ये सारे टॉपिक्स हम धीरे-धीरे अपने नेक्स्ट चैप्टर्स में कवर करेंगे, पूरे अच्छे से डिटेल में कवर करेंगे। अभी आप बस ये देखिए कि Classification में इनका क्या-क्या रोल होता है। Based on methods, triangulation and traversing, based on object, हमारा मोटो क्या होता है, एम क्या होता है, जियोलॉजिकल सर्वे, माइन सर्वे, यानी कोई खदान है, कोई हम जब खुदाई करते हैं, माइनिंग करते हैं तो वो हमारा सर्वे, आर्कियोलॉजिकल सर्वे, ये आपको पता है पौराणिक जो मोन्यूमेंट्स होते हैं, पौराणिक बिल्डिंग होती हैं, तो उनके लिए एक सर्वे किया जाता है। फिर आता है मिलिट्री सर्वे, मिलिट्री के लिए अलग से सर्वे किया जाता है। Based on nature of field, okay, land survey जो हम ज़मीन पे करते हैं, मेराइन सर्वे समुंदर का जो हम सर्वे करते हैं, फिर है एस्ट्रोनॉमिकल जो हम आसमान का सर्वे करते हैं। तो ये सारी चीज़ें अलग-अलग क्लासीफाई करते हैं सर्वे के क्लासिफिकेशंस को। अलग-अलग फील्ड में हम सर्वे का यूज़ करते हैं, वहाँ से फिर निरीक्षण करते हैं और उसका डाटा इकट्ठा करते हैं ताकि आगे हमें उसका कोई कंस्ट्रक्शन करना है या कोई और एक्टिविटी वहाँ पे करना है तो वो हमें फ़ायदा दे सके। ओके, नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ सर्वे क्या होते हैं। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो आप ज़रूर देखना।
वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, have a good day.